Mission T twenty world cup 2024 के लिए टीम इंडिया है पूरी तरीके से तैयार। IPL के बाद मेन इन ब्लू ग्राउंड पर वापसी करने के लिए है बेकरार। क्या उनकी होगी वापसी धमाकेदार? सामने होगी बांग्लादेश की चुनौती। वर्ल्ड कप के मेन मुकाबले शुरू होने से पहले भारतीय टीम करेगी वार्म अप मुकाबले के साथ अपने मिशन वर्ल्ड कप 2024 का आगाज। तो क्या रहेगा मौसम का हाल, पिच का हाल, किस तरीके से किस कॉम्बिनेशन के साथ टीम इंडिया अपने वर्ल्ड कप के लिए करेगी यहां पर टेस्ट, बताएंगे इस पूरे वीडियो में, तो अंत तक बने रहिएगा हमारे साथ। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Sports Yaari और मैं हूं आपके साथ आकाश पांडे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि 2 जून से T20 world cup 2024 का आगाज होना है। फिलहाल इस समय वर्ल्ड कप से पहले अभ्यास मैचेस का सिलसिला जारी है, जहां पर सभी टीमें अपनी अपनी तैयारियों में लगी हुई है। इसी कड़ी में टीम इंडिया अपना इकलौता अभ्यास मैच आज खेलने वाली है, जहां पर भारत के सामने होगी बांग्लादेश की चुनौती। अब बांग्लादेश की बात करें तो बांग्लादेश फिलहाल उनके हालात काफ़ी ख़राब चल रहे हैं, क्योंकि इस समय पर बांग्लादेश ने जो यूएसए से सीरीज़ खेली थी वहां पर उनको दो एक से हार का सामना करना पड़ा था। हालांकि सीरीज शुरू होने के पहले शाकिब अल हसन बड़े बड़े बयान बोल रहे थे, वो कह रहे थे कि यूएसए से खेलकर क्या ही तैयारी हो जाएगी, लेकिन जिस तरीके से यूएसए ने उनको एक आईना दिखाया तो शायद भारत के लिए कोई बड़ी चुनौती नहीं होगी। लेकिन यहाँ पर रोहित एंड कंपनी के लिए सबसे बड़ी चुनौती ये होगी कि वो अपने कॉम्बिनेशन को किस तरीके से बेटर करेंगे, किन ग्यारह खिलाड़ियों के साथ टीम इंडिया जो है अपने मेन मुकाबले में जो पांच तारीख को आयरलैंड के खिलाफ होना है, उस मुकाबले के लिए किस तरीके से भारत अपने आखिरी मौका जो है वो यूटिलाइज करेगी, उसमें देखने वाली बात होगी कि टीम इंडिया कैसे इस अभ्यास मैच को लेती है। अब अगर भारतीय टीम की बात करें तो इस मैच में जो अभ्यास मैच है यहां पर आपको किसी तरीके की ये नहीं देखनी है कि आपने ग्यारह खिलाड़ी नेम करने हैं। VIRAT KOHLI फिलहाल अगर बता दें तो VIRAT न्यूयॉर्क पहुंच गए हैं, लेकिन अभी भी उनके ऊपर अभ्यास मैच खेलने को लेकर संशय बरकरार है। VIRAT ये मुकाबला खेलेंगे या नहीं खेलेंगे इसको लेकर अभी तस्वीर साफ नहीं है। तो अभी अगर मान लिया जाए तो टीम इंडिया बांग्लादेश वाले मुकाबले में चौदह खिलाड़ियों के साथ मैदान पर उतरेगी, यानी ROHIT SHARMA के पास ऑप्शन होगा कि चौदह नामों में से वो अपनी फाइनल ग्यारह को तैयार कर सके जो भारतीय टीम के लिए पहला मुकाबला खेलेगी T20 world cup में। अभी अगर टीम इंडिया की बात करें तो अभी कई सारे सवाल हैं जिसके जवाब ROHIT SHARMA, कोच राहुल द्रविड़ को तलाशने हैं। अगर अब सवालों की बात करें तो सबसे बड़ा सवाल यही है कि क्या रोहित के साथ यशस्वी जायसवाल ओपन करेंगे या फिर रोहित के साथ VIRAT KOHLI ओपन करेंगे, क्योंकि एक तरफ देखें तो VIRAT KOHLI ने IPL में बड़ा अच्छा ओपन किया था, IPL में ओपन करते हुए बड़े रन्स लगाए थे, अच्छी स्ट्राइक रेट के साथ बैटिंग की थी। लेकिन सवाल यह है कि VIRAT अगर अभ्यास मैच नहीं खेलते और जायसवाल रोहित के साथ ओपन करते हुए अगर जायसवाल का बल्ला चल जाता है तो क्या रोहित और जायसवाल टीम के लिए ओपन करेंगे जब पहला मैच होगा? तो उसी के बाद एक और सवाल यह आ जाता है कि मिडिल ऑर्डर में क्या शिवम दुबे या संजू सैमसन या ऋषभ पंत, संजू सैमसन में से कौन सा विकेट कीपर होगा? शिवम दुबे को क्या मिडिल ऑर्डर में जगह मिलेगी नहीं मिलेगी? तीसरा पेसर कौन होगा, क्या HARDIK PANDYA या मोहम्मद सिराज?
क्या HARDIK PANDYA, मोहम्मद सिराज, अर्शदीप सिंह और जसप्रीत बुमराह का साथ निभाते हुए नजर आएंगे? तो कई सारे ऐसे सवाल हैं जो भारतीय टीम के साथ चलते हुए आ रहे हैं और इसका जवाब तलाशने के लिए टीम इंडिया के पास एक आखिरी मौका आज है जो बांग्लादेश के खिलाफ उन्हें मिलने वाला है। आपको बता दें कि बांग्लादेश और भारत के बीच ये जो मुकाबला है ये उसी ग्राउंड पर खेला जाएगा जहां पर टीम इंडिया को अपने वर्ल्ड कप के तीन मुकाबले खेले खेलने हैं। नसाउ काउंटी CRICKET स्टेडियम में ये तीन मुकाबले खेले जाएंगे। अभी फिलहाल टीम इंडिया ने यूएसए पहुंचकर अपनी प्रैक्टिस भी शुरू कर दी थी। कुछ दिनों पहले से लगातार भारतीय टीम वहां पर प्रैक्टिस कर रही है। HARDIK PANDYA काफी गेंदबाजी कर रहे हैं, वहां पर शिवम दुबे अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, संजू सैमसन अपनी प्रैक्टिस कर रहे हैं, ऋषभ पंत भी काफी वहां पर मेहनत करते हुए नजर आ रहे हैं, यशस्वी जायसवाल भी काफी ज्यादा पसीना बहा रहे हैं, ROHIT SHARMA और राहुल द्रविड़ की नजर सभी खिलाड़ियों के ऊपर बनी हुई है। कुलदीप यादव से लेकर यूजी चहल, सिराज, तो जितने भी प्लेयर्स वहां पर जो यूएसए में हैं अभी सारे एक तरीके से फोकस नजर आ रहे हैं और वर्ल्ड कप के लिए पूरी तरीके से टीम जो है वो तैयार दिख रही है। लेकिन अब बात ये आ जाती है कि इसमें से कौन सा ग्यारह जो है वो भारतीय टीम यहां से लेकर जाएगी। तो ऐसे में मौका काफी खिलाड़ियों के लिए है। शिवम दुबे के लिए मौका है। कल शिवम दुबे, अगर आप देखो तो बांग्लादेश वाले मैच में शिवम दुबे को मौका मिल सकता है, वहां पे संजू सैमसन को मौका मिल सकता है अपने आप को प्रूव करने का, ऋषभ पंत के लिए चांस होगा। तो जिन जिन खिलाड़ियों के लिए मौका है उनके लिए आखिरी मौका हो सकता है अपनी टीम में अपनी ग्यारह में जगह पक्की करने के लिए। सेम ROHIT SHARMA को यह देखना होगा कि वो किन के साथ, किन ग्यारह नामों के साथ आगे जाएंगे। अगर बॉलिंग अटैक की बात करें तो जसप्रीत बुमराह, अर्शदीप सिंह वहां पर होंगे जो उनका नाम ऑलमोस्ट तय लग रहा है। लेकिन तीसरे पेसर के रूप में क्या मोहम्मद सिराज जगह बनाएंगे या फिर HARDIK PANDYA जगह बनाएंगे? अब इसमें देखना होगा कि सिराज किस तरीके से परफॉर्मेंस देंगे, क्योंकि कल कप्तान ROHIT SHARMA के पास किसी तरीके का कोई बाउंडेशन नहीं होगा, वो अपने सभी खिलाड़ियों को वहां पर इस्तेमाल कर सकते हैं। सेम बांग्लादेश के लिए रहेगा कि वो भी अपने जितने नाम हैं जो उनका स्क्वाड गया है T20 WORLD CUP 2024 के लिए, अगर एक बार बांग्लादेश के स्क्वाड पर आ जाए, क्योंकि अभी बांग्लादेश की टीम की बात करें तो उनके भी काफ़ी ज़्यादा बुरे हाल चल रहे हैं। यूएसए से वो टीम हार गई, आ, कप्तान जो है नए कप्तान उनके बने नजमुल हसन शांतो, अब उनके लिए बड़ी चुनौती है कि वो पहली बार बड़े टूर्नामेंट में कप्तानी करेंगे। हालांकि शाकिब अल हसन का एक्सपीरियंस जरूर है, लेकिन शायद इनकी टीम में मतलब आप कह सकते हो कि इनके लिए भी एक वापसी की एक तरीके से टूर्नामेंट होने वाला है, जहां पर उनको ये देखना है कि किस तरीके से ये बेहतर होकर आ सकते हैं, क्योंकि यूएसए से हार मिलने के बाद टीम में काफी ज्यादा उथल पुथल मच गई होगी। अगर टीम की बात करें तो नजमुल हसन शांतो हैं, सौम्य सरकार है वहां पर, तंजीद हसन, तौहीद हृदय, तस्कीन है, तनवीर असलम है, शाकिब अल हसन है, महमूदुल्लाह, मेहदी हसन, लिटन दास, ज़कर अली और ये सारे प्लेयर्स हैं, मुस्तफिजुर रहमान भी वहां पर हैं, शरीफुल इस्लाम है। तो टीम इनकी ठीक ठाक है, लेकिन वही है कि परफॉर्मेंस अभी बांग्लादेश की तरफ से नहीं आ रही है। लेकिन भारत को यहां पर बांग्लादेश का टेंशन नहीं लेना कि बांग्लादेश क्या करेगी। टीम इंडिया के लिए यह है कि आयरलैंड वाले मुकाबले से पहले जो इनके पास आखिरी मौका है, इस अभ्यास मैच को उस मौके की तरह देखे और अपनी फाइनल ग्यारह को तैयार कर ले, क्योंकि इसके बाद जो मुकाबले शुरू होंगे, आयरलैंड से मुकाबला होगा, पाकिस्तान से भारत का सबसे बड़ा मुकाबला होना है नौ जून को, इसी ग्राउंड पर खेला जाएगा। अब अगर ग्राउंड की बात कर ले तो नसाउ काउंटी CRICKET स्टेडियम में यह मुकाबला खेला जाएगा, जो भारत बनाम बांग्लादेश का मुकाबला होगा।
यहां पर अगर आप बता दें तो ड्रॉप इन पिच का इस्तेमाल किया जाएगा। अब ड्रॉप इन पिच को लेकर यह बताया जा रहा है कि एडिलेड ओवल से ये विकेट जो है वो प्रिपेयर होकर आई है और जैसे एडिलेड ओवल समुद्र के किनारे है उसी तरीके से ये जो आपका नसाउ काउंटी CRICKET स्टेडियम है आइसनहोवर पार्क के पास में जो है ये भी बिल्कुल समुद्र से कहीं ना कहीं सटा हुआ है। तो अगर नेचर की बात करें तो एडिलेड ओवल की जिस तरीके की विकेट की नेचर होती है शायद कुछ उस तरीके की नेचर हो सकती है इस विकेट की। वैसे अगर कोच राहुल द्रविड़ और ROHIT SHARMA की माने तो उन्होंने तो बताया है कि जो पिच इस्तेमाल की जाने वाली है, जो आपको वर्ल्ड कप में यूएसए में मैचेस देखने को मिलेंगे जहां पर भारतीय टीम खेलेगी, वो बैटिंग फ्रेंडली कंडीशंस होगी, यानी कि रन्स काफी आपको बनते हुए नजर आएंगे। ऐसे में बैटर्स के लिए काफी एक तरीके से कह सकते हैं कि जन्नत वाली बात होगी कि यहां पर अपने परफॉर्मेंस को बेटर करे, अपनी जगह बनाए, पक्की करे वहां पर टीम में, और अगर कल मौका मिलता है, जो भी प्लेयर्स को मौका मिलता है वहां पर बेहतर करे और टीम में अपनी जगह किसी तरीके से सीमेंट करे। अगर मौसम की बात करें तो किसी तरीके की कोई खतरा नहीं है वहां पर, बारिश की कोई संभावना नहीं है, धूप खिली रहेगी, बिल्कुल प्लेजेंट वेदर रहेगा, यानी कि टीम इंडिया को अभ्यास करने का पूरा पूरा मौका मिलेगा। अब ऐसे में देखने वाली बात यह होगी कि ROHIT SHARMA जाते हुए, आगे जाते हुए किस तरीके से क्या ग्यारह आपको देखने को मिलेगी, क्या शिवम दुबे मौका बना पाएंगे, क्या संजू सैमसन मौका बना पाएंगे, या फिर किस तरीके से टीम इंडिया की ग्यारह बनेगी, ये इसकी शुरुआत जो है ये अभ्यास मैच से ही हो जाएगी। यानी आज बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबले के साथ भारतीय टीम का वर्ल्ड कप अभियान का आगाज हो जाएगा। अब देखने वाली बात यह होगी कि टीम इंडिया के लिए क्या रिजल्ट रहता है। वैसे चुनौती बड़ी नहीं होनी चाहिए, भारत को आसानी से मुकाबला जीतना भी चाहिए, लेकिन मुकाबले जीतने से ज़्यादा ज़रूरी ये है कि टीम इंडिया का वो आखिरी कॉम्बिनेशन बन जाए जिसके साथ भारतीय टीम यहां से आगे जाते हुए वर्ल्ड कप में बेहतर परफॉर्मेंस कर सके। अब अब अगर कल की बात करें तो ROHIT SHARMA वहां पर ग्राउंड पे भी मौजूद थे जिस समय पर ट्रॉफी रिवील हुई थी, और एनबीए की ट्रॉफी के साथ वैसे तो ROHIT SHARMA खड़े हैं यहां पर, लेकिन वो चाहेंगे कि जो साथ वाली ट्रॉफी है जिस पर रोहित की भी नजर है, भारतीय टीम की भी नजर है और भारतीय फैंस भी, दस सालों का इंतजार, ऑलमोस्ट एक डिकेड हो चुका है, भारतीय टीम अभी तक कोई भी ICC का टाइटल जीतने में कामयाब नहीं हुई है। तो ऐसे में क्या ये 2024 का T20 WORLD CUP कहानी में कोई बदलाव लेकर आएगा? क्या ये trophy ICC T20 world cup की भारतीय टीम अपने नाम करने में कामयाब हो पाएगी, नहीं हो पाएगी? टीम तो काफी सॉलिड है, काफी एक्सपर्ट्स ने टीम इंडिया को फेवरेट्स भी करार दिया है, कुछ लोगों ने तो ये भी तक कहा है कि भारत वर्ल्ड कप जीत सकता है, ऐसी टीम भारत के पास है। लेकिन ये तो हर बार की कहानी होती है कि हमारी टीम ऑन पेपर बहुत मजबूत होती है, लेकिन जब प्रेशर मैच आता है, आखिरी मौका आता है, तो हमारी टीम कहीं ना कहीं चोक कर जाती है, अंडर प्रेशर वो दबाव सोखने में कामयाब नहीं हो पाती है। ऐसे में ROHIT SHARMA कप्तान के रूप में और VIRAT KOHLI as a senior player के रूप में, जो भारतीय CRICKET के दिल और धड़कन है, इनके लिए यह आखिरी मौका होगा एक साथ खेल के सबसे छोटे फॉर्मेट में T20 ट्रॉफी का टाइटल उठाने का। क्या भारत ऐसा करने में कामयाब हो पाएगा? दीजिएगा हमें अपनी राय नीचे कमेंट सेक्शन में। और ये वीडियो और इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा, शेयर जरूर कीजिएगा, और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर से जरूर कर लीजिएगा। अभी के लिए मुझे दीजिए इजाजत। जय हिंद, जय भारत।